Hello everyone, welcome to our cooking channel cook with KaurD. कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, जब घर पे कोई भी सब्जी ना हो तो आप ये वाली सब्जी की रेसिपी ट्राई कीजिए। Aaj hum banage aloo aur boondi ki sabji. ये सब्जी है जो खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty बनती है और झटपट बनने वाली ये रेसिपी है। तो चलिए फिर आलू और बूँदी की सब्जी बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक कढ़ाई या पैन ले लेना है और उसमें मैं दो चम्मच डाल रही हूँ मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल। सरसों के तेल में ये सब्ज़ी बहुत ही tasty बनती है, आप कोई भी कुकिंग ऑयल इसमें यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही तेल थोड़ा गर्म हो जाता है तो हम इसमें डालेंगे एक तेज़पत्ता और एक चम्मच जीरा। थोड़ी देर इनको हम तेल में भून लेंगे, जिससे मसालों का जो फ्लेवर होता है वो तेल में आ जाएगा अच्छी तरह से। तो इसके बाद थोड़ी देर भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। छोटे प्याज है तो आप इसमें दो डाल सकते हैं। प्याज डालने के बाद हम थोड़ी देर के लिए इसको भी भूनेंगे। ये देखिए प्याज है जो हल्का गुलाबी हो चुका है। तो अभी साथ में ही हम इसमें डाल देंगे आधा चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट और इसको भी हमने थोड़ी देर के लिए भून लेना है। ऐसे ही आपने इसको है जो लगातार चलाते रहना है। और ये देखिए मसाले ने है जो प्याज ने तेल रिलीज़ करना छो, छोड़ दिया, तेल जो इसमें से रिलीज़ होने लग गया। तो साथ में ही अब हम इसमें डाल देंगे, एक मैंने लिया था टमाटर, उसको चॉप कर लिया अच्छी तरह से, और तीन मैंने इसमें डाली है हरी मिर्चें। तो टमाटर और हरी मिर्चें डालने के बाद भी हम मसाले को थोड़ी देर के लिए भूनेंगे। मिर्ची आप इसमें कम या ज़्यादा जो डाल सकते हैं। और मसाले के भून जाने का ना सबसे बेस्ट वे है पता करने का कि ये जैसे ये देखिए तो मसाले के साइडों पे तेल निकलना शुरू हो गया है, ऑयल जो है वो बाहर आ रहा है। तो इसी से पता चल जाता है कि मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है। तो अभी हम इस स्टेज पे डालेंगे इसमें नमक। नमक आप इसमें स्वाद अनुसार डालिएगा। आधा चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ हल्दी। हल्दी और नमक डालने के बाद थोड़ी देर इसको चलाएंगे, हल्दी का जो कच्चापन है वो चला जाएगा। तो एक दो मिनट के लिए हमने इसको और मसाले को भून लेना है। मसाला जितना अच्छा भून जाता है सब्जी उतनी ज़्यादा tasty बनती है। तो अभी ये देखिए मसाला है ये जो अच्छी तरह से भुन चुका है। आप इसमें चाहें ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो थोड़ी सी लाल मिर्च है जो पिसी हुई वो भी ऐड कर सकते हैं। तो जब मसाला अच्छी तरह से भून जाता है तो हम इसमें है जो थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद मसाले को एक बार फिर से पकाएंगे। तो बीच-बीच में हमने इसको ऐसे चलाते रहना है। और ये देखिए मसाला है जो अब बिल्कुल रेडी है, अच्छी तरह से भुन गया। तो अभी हम इसमें है जो उबले हुए आलू डालेंगे।
तो मैंने इसके लिए चार उबले हुए आलू लिए हैं, मीडियम साइज़ के आलू हैं ये, और इनको ना हमने हाथों से ही तोड़ लेना है। आपने इसको ये जो चाकू वगैरह से काटना नहीं है, हाथों से तोड़कर इस सब्जी में डालिए। ये देखिए इस तरह से थोड़ा मोटा मोटा सा इसको हम ऐसे क्रश कर लेंगे और इसके बाद इसको मसाले में डालने के बाद अच्छी तरह से एक बार मसाले में मिला देंगे। जब हाथों से ऐसे तोड़कर उबले हुए आलू डाले जाते हैं तो सब्जी का जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है। अभी मैंने इसमें जो डेढ़ ग्लास डाल दिया पानी। पानी डालने के साथ ही हम इसमें आधा चम्मच डाल देंगे भुना हुआ जीरा पाउडर और थोड़ा सा मैंने इसमें डाला है जो सब्जी के लिए गरम मसाला आता है वो। ये मसाले डालने के बाद हम इसको एक बार चला देंगे और ढककर थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। चार से पाँच मिनट के लिए आपने पका लेना है। तो ये देखिए पाँच मिनट के करीब मुझे हो चुके हैं और अभी इसको पाँच मिनट पकाने के बाद हमने इसमें डालनी है बूंदी। ये जो हम बूंदी दही में डालते हैं ना, वही वाली बूंदी है। और ये जो मैंने ली है ये मसाला बूंदी नहीं है, सिंपल नमक वाली बूंदी है। और एक चम्मच हमने इसमें डाला है कसूरी मेथी। आप इसमें चाहे तो मसाला बूंदी भी ऐड कर सकते हैं, बस ध्यान इस चीज़ का रखिएगा कि इसमें नमक होता है तो नमक आप पहले है जो कम ऐड कीजिएगा। बूंदी डालने के बाद हमने इसको सिर्फ एक से दो मिनट के लिए पकाना है, ज़्यादा देर आपने इसको नहीं पकाना। और एक से दो मिनट पकाने के बाद गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसको ढककर थोड़ी देर के लिए रख देंगे। दो तीन मिनट के लिए इसको ढककर रख दीजिए। उसके बाद हम इसको सर्व करेंगे। और अभी जैसे आपको लग रहा है कि सब्ज़ी थोड़ी पतली है ना, इसमें तरी आपको ये जो ज़्यादा लग रही है, लेकिन बूंदी इसमें फूल जाती है तो थोड़ी देर के बाद ये सब्ज़ी है जो गाढ़ी हो जाती है, इसलिए आपने इसका पानी बिल्कुल सुखाना नहीं है। तो ये देखिए हमारी जो आलू और बूंदी की बहुत ही यमी सी सब्ज़ी है बनकर बिल्कुल रेडी है। लॉकडाउन में वैसे भी सब्जियां मिलना बहुत मुश्किल हो रहा है, तो अगर आपके पास बूंदी का पैकेट पड़ा है तो आलू घर पे है तो आप आराम से ये वाली सब्ज़ी बना सकते हैं। और इस सब्ज़ी को आप परांठों के साथ खाइए, चपाती के साथ खाइए, दोनों के साथ ही ये बहुत ज़्यादा tasty लगती है। तो अगर फ्रेंड्स आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी। तो कीजिए आप भी इसको एंजॉय और Ghar pe rahie, safe rahie, अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए। जल्दी ही हम लोग मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, take care, have a nice day friends.